हेलो फ्रेंज वेलकम बैक टो माइ चैनल फ्रेंज आज मैं आपके साथ इस प्लांट के बारे में बात करने जा रही हूं इस प्लांट का फ्रेंज नाम है प्लुमेरिया प्लांट इसे हम चंपा भी कहते हैं इसे ग्रो करने का सही टाइम है फेबरुरी इसे लेकर कि आप इस ओ एप्रिल तक ग्रो कर सकते हैं यह फ्रेंज गर्मी का प्लांट है और इसमें वाइट कलर के फ्लार्स आते हैं स्मेल भी काफी अच्छा होता है हुए हिए दो अब बात करता हैं इसके सोयल के बारे में छिर्ट में आफ़ी नौर्मल सोयल लिजे एक हिसा काडेन एक हिसा संड और एक हिस और आप क्षाइब कर सकते हैं यहां क्टिंग लेते हैं और इसे क्टिंग से भी लो कर सकते हैं और अगर जब ठंडे में इसका थायम खता हो जो उसका फ्लावरिंग टाइम वो ठंडे में नहीं होता है तो ठंडे में इसके सारे पत्ने गिर जाते तो बहुत लोगों होते हैं कि सुस्थें कि इसुम्हें तो लीब साहिँ तो यह अब फ्लांट खराब हो चीका तो इसे फेक देते लेकिन ऐसा नहीं है यह ठंडे में अपने सारे लीव्स को गिरा देता है लेकिन फिर गर्मी आते हैं फैबरियरी मार्च एपरिल तक फिर से इसमें लीव्स आजाते हैं और एपरिल मही जून से में फ्लावरिंग इस को क्योंकि इसे मौशर चाहिए बड़ इसको सौगी ना करें अब देखे जैसा कि मौशर बड़ जादा पानी नहीं होना चाहिए इसके मिट्टी में और फ्रेंट्स अगर आप ज्यादा पानी इसे देने लगेंगे तो यह यहां से ग्रीन होना शुरू हो जाता है जो कि य इसे जादा पानी नहीं चाहिए और बहुत लोग होते हैं कि इसका फ्लावरिंग टाइम आगे है लेकिन इसमें फ्लावर्स तो आहीं नहीं रहा है तो फ्लावरिंग टाइम आता है तो इसको एक्स्ट्रा फूड चाहिए अगारत नहीं है थंपयार कास्टा यह Cabinet रहे हैं तो इक्स्ट्रा फूड के लिए आप इसमें बून मील डाल देंगा तो सबसे होगा ठृट्राइब स्मेटाराइब करें तो भी अपके लिए MID-ánt daí में जादी जाद अच्छा नहीं होता है तो अगर-अपके ज्यादनिया हो रही है हमारे तो उतनी थंड नियों disproportionately बडिशिंबर लास तर्थ में आप इसे अगर चाहे तो इंडोर में रख लें तो इसे कम दिन में कम अगर नॉर्मल डे में अगर देखा चाहिए तो इसे कम से कम तीन से मुझा पांथ से छे घंटे का इसको धूब चाहिए सप्टेंबर तक इसमें फ्लावरिंग होती है और उसके बाद फिर इसका पीरेड होता है वो खतम हो जाता है तो अक्टूबर से लेकर कि फिर फेबररी तक इसका ग्रोथ इतना जादा नहीं होता है तो फ्रेंस मुझे लगता है कि मैंने आपको इसके बारे में सब कुछ बता दिया है इसके सॉयल के बारे में बता दिया है इसके संलाइट के बारे में बताए कि सुनलाइट कितना रिक्वायर है और विंटर्स में यह उतना ग्रोनी करता है सब के बारे मैंने बता दिया तो आज के लिए बस इतना ही फ्रेंज अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए तैंक्यू फ्रेंज